हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट shubhendra singh chauhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं सेशन के अंदर। दोस्तों, आज हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि हाल ही में आप लगातार खबरों में देख रहे हो कि चाइना ने एक artificial moon क्रिएट किया है। ये artificial moon क्या सच में रात में चमकेगा या फिर ये artificial moon कुछ और है? हम लोग इस सेशन के अंदर ये समझने वाले हैं कि ये artificial moon क्या है, ये क्या धरती पर रहेगा या इसे आसमान में भेजा जाएगा, इस artificial moon का यूज क्या है, इस artificial moon का प्रयोग क्या है, इस artificial moon को क्रिएट क्यों किया गया और किस तरीके से किया गया है। इतना ही नहीं, थोड़े समय पहले आप खबरों के अंदर पढ़ोगे तो एक आर्टिफिशियल सन भी क्रिएट किया गया था चाइना द्वारा, तो हम लोग उस आर्टिफिशियल सन के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस सेशन को शुरू करते हैं। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group और pathfinder टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। क्लास की सारी अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ आपको यहां पर मिल जाती है। इतना ही नहीं, रोज सुबह आठ बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास मेरे द्वारा ली जाती है, आप वहां पर भी लाइव मेरे साथ में जुड़ सकते हो। ठीक है, इसके अलावा आपको S R C ten Telegram group तो ज्वाइन कर ही लेना है, क्योंकि यहाँ पर क्विजेज वगैरह भी current affairs से रिलेटेड आ जाते हैं। Unacademy के ऊपर अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो दोस्तों आप कोड यूज कर सकते हो S R C ten. S R C ten code का यूज करने के बाद में आपको प्राउड फील होगा, क्योंकि दोस्तों एस आर सी टेन मेरी पहचान है। जब भी आप S R C ten code का यूज करते हैं तो दोस्तों दिल मेरा भी धड़कता है। चलिए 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 अब समझने की कोशिश करते हैं हुआ क्या है। हुआ कुछ ऐसा है कि एक चांद बनाया गया है चाइना द्वारा। इस चांद की जो साइज है ये दो फुट की है, दो फुट का डायमीटर है इसका, मतलब लगभग सिक्सटी सेंटीमीटर, छोटा सा है। अब आप बोलोगे कि सर ये तो खिलौना बना दिया है, ये तो हमारे यहाँ गली गली में मिल जाता है, इसके अंदर खास क्या है, मतलब ऐसा क्यों हो रहा है कि इसके बारे में खबरें बन गई कि आर्टिफिशियल चांद बना दिया? क्योंकि इस चांद के अंदर कुछ खास है। इस चांद के अंदर जो एनवायरनमेंट क्रिएट किया गया है वो उसी तरीके का एनवायरनमेंट है जैसे कि असली चांद पे होता है। कैसे किया गया है? दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ कि अगर मेरे को धरती के ऊपर एक ऐसी चीज बनाना है जिसका पूरा एनवायरनमेंट चांद जैसा है, तो पहले उसके धरती के एनवायरनमेंट से उसको अलग करना पड़ेगा। सही बात है। तो सबसे पहले इन्होंने क्या किया, एक शेल बनाया। इस शेल के अंदर कंप्लीट वैक्यूम क्रिएट किया इस तरीके से कि धरती की ग्रेविटी का असर भी इसके अंदर ना हो, और उसके बाद में अंदर एक चांद जैसा स्ट्रक्चर बनाया। अब यहां पर यह वैक्यूम में है, कोई एनवायरनमेंट का यहां पर असर नहीं पड़ रहा है, धरती की ग्रेविटी का भी असर यहां पर बिल्कुल कम कर दिया गया। और उसके बाद में इस चांद की ग्रेविटी असली चांद की ग्रेविटी के बराबर कर दी। और असली चांद की ग्रेविटी कितनी है? धरती की ग्रेविटी का वन सिक्स्थ, लगभग उतनी ग्रेविटी इन्होंने क्रिएट की है by using the magnetic effect. Magnetic effect, magnetic technologies का प्रयोग करके। कौन सी मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी है वो भी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, ठीक है। इस तरीके से इन्होंने किया। साथ में क्या किया कि ये जो चांद है इसके ऊपर पत्थर थोड़े मोड़े डाले, थोड़ी बहुत डस्ट डाली, वो पत्थर, वो डस्ट, वो रॉक, ठीक उसी वजन की, उसी तरीके की जो कि चांद से मिलती जुलती है, वो यहां पर डाली गई, क्योंकि पुराने एक एक्सप्लोरेशन के अंदर चांद के टुकड़े जो है वो चाइना द्वारा लेके आए गए थे, तो उससे कंप्लीटली मिमिक यहां पर किया गया और एक कंप्लीट चांद जैसा स्ट्रक्चर, चांद जैसा एनवायरनमेंट यहां पर क्रिएट किया गया। अब कौन सी टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके जी बाय सिक्स की ग्रेविटी क्रिएट की गई? तो अगर आपको बचपन याद होगा तो आपने एक सुना होगा शब्द डायमैग्नेटिक, उसी के अंदर एक और एक्स्ट्रा चीज डाली गई है, लेविटेशन। एक्चुअल में एंड्रे जीम्स करके रशियन एक्सपेरिमेंट थे, फिजिसिस्ट थे, एंड इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसके जरिए इन्होंने फ्रॉग को हवा में उड़ाया था डायमैग्नेटिक इफेक्ट से, और इसी डायमैग्नेटिक इफेक्ट से जब उड़ाया जाता है तो उसी चीज को लेविटेशन कहा जाता है। तो वर्ड लेविटेशन का मतलब तो है उड़ना, और डायमैग्नेटिक का मतलब क्या है? डायमैग्नेटिक का मतलब ऐसा है कि देखो इस दुनिया में जितने भी मटेरियल हैं, बचपन की केमिस्ट्री की किताब याद आ रही होगी कि इस दुनिया में जितने भी मैटर हैं वो कुछ फंडामेंटल मैटर से बनते हैं जिन्हें हम एटम्स कहते हैं। याद आया? अब वो रदरफोर्ड वगैरह वो सारी दुनिया आपके दिमाग में चली होगी। उन रदरफोर्ड वाली दुनिया में एक दुनिया याद करो, बोहर मॉडल। हाँ याद आ रहा। उस बोहर मॉडल को आप क्या कहते हो कि बीच में एक न्यूक्लियस होता है, आसपास इलेक्ट्रॉन घूमते हैं। क्या स्कॉडिंजर वगैरह मॉडल के ऊपर नहीं जा रहा हूं मैं अभी, बिल्कुल बेसिक के ऊपर समझने की कोशिश कर रहा हूं कि बोहर मॉडल ये कहता है कि बीच में न्यूक्लियस है और आसपास इलेक्ट्रॉन घूमते हैं। सही बात है। अगर इलेक्ट्रॉन घूमते हैं तो जब भी इलेक्ट्रॉन घूम रहा है मतलब नेगेटिव चार्ज घूम रहा है, इसका मतलब चार्ज घूम रहा है। और जब भी चार्ज का मोशन होता है उसी चीज को हम लोग क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी। मतलब यहां पर क्या हो रही है, इलेक्ट्रिसिटी चल रही है। इसी इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं है, नहीं मतलब किसी मैटर को टच किया करंट लग गया, इतनी कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं, बहुत मिनिमल अमाउंट में। अब आपको एक और चीज याद आ रही होगी कि जहां पर करंट होता है वहां पर मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होती है, है कि नहीं? मतलब इन सारे करंट की वजह से, ये जो इलेक्ट्रॉन है इन सब की वजह से एक मैग्नेटिक फील्ड अलग-अलग डायरेक्शन में क्रिएट होती है। ये जब अलग-अलग डायरेक्शन में क्रिएट होती है तो रैंडम होती है, जिसके कारण से वो मैग्नेटिक फील्ड का कभी असर दिखता नहीं है। क्यों नहीं दिखता है? क्योंकि ये रैंडम है, इस कारण से ये एक दूसरे का इफेक्ट जो है वो नल कर देती है। पर जब किसी भी मैटर के पास में मैं एक बहुत बड़ा मैग्नेटिक फील्ड लेके आता हूं तो उसके बाद इन सब की मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रीमलाइन हो जाती है एक डायरेक्शन में, और एक वीक मैग्नेटिक फील्ड मैटर जो है वो क्रिएट करता है।
यही चीज डायमैग्नेटिक लेविटेशन के अंदर भी यूज होती है। क्या होता है कि एक भारी मैग्नेट को, एक ऐसी मैग्नेटिक फील्ड को नीचे से क्रिएट किया जाता है और जो ऊपर कोई सा मटेरियल है, जैसे कि इस एक्सपेरिमेंट में फ्रॉग के ऊपर किया गया था, फ्रॉग के ऊपर डायमैग्नेटिक लेविटेशन किया गया था कि फ्रॉग को ऊपर रखा गया था, नीचे से मैग्नेट दिया गया था और मैग्नेटिक फील्ड जब फ्रॉग में पड़ रही थी तो फ्रॉग के अंदर मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस हो रही थी अपोजिट डायरेक्शन में, जिसके कारण से ये दोनों एक दूसरे को रिपेल कर रहे थे और फ्रॉग उड़ पा रहा था। इसी चीज को कहा जाता था डायमैग्नेटिक लेविटेशन। पर एक ही तरीका नहीं होता डायमैग्नेटिक लेविटेशन का। इसका मतलब डायमैग्नेटिक लेविटेशन का मतलब ये नहीं होता किसी भी चीज को हवा में उड़ा देना हमेशा। पर डायमैग्नेटिज्म का एक और एप्लीकेशन है। जब ये डायमैग्नेटिज्म किसी चीज को रिपेल करने में यूज होता है तो कई बार इसको अट्रैक्ट करने में भी यूज किया जाता है। बस मैग्नेटिक फील्ड के चेंज होने की डायरेक्शन को बदलना होता है। बस इतना समझ लो, क्योंकि वो फिर बहुत फिजिक्स हो जाएगा। मैं बताना चाहूं तो बता दूंगा, पर बहुत फिजिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ठीक उसका अपोजिट भी यूज हो जाता है। मतलब हमेशा वहां पर जो साइंटिस्ट है उन्होंने खुद ने बोला है कि हमेशा इस डायमैग्नेटिक लेविटेशन का प्रयोग, मैग्नेटिक लेविटेशन का प्रयोग एंटी ग्रेविटी रूप में यूज नहीं होता है, पर कई बार इसे माइक्रोग्रेविटी क्रिएट करने में भी यूज किया जा सकता है। और वही यूज करके यहां पर ग्रेविटी क्रिएट की गई G by six. Gravity use करने के बाद एनवायरमेंट क्रिएट किया गया ठीक मून जैसा, और एक artificial moon तैयार हो गया। ये जो artificial moon तैयार हुआ, इसका जो मेन आइडिया था वो रशियन फिजिसिस्ट का था, 2001 का आइडिया है। उसी चीज को यहां पर इंप्लीमेंट करके थोड़ा सा चेंज करके बदलाव करके इतनी बड़ी डिस्कवरी कर दी। पर इसका फायदा क्या है? इसका बहुत फायदा होने वाला है। देखो, अभी अगर हम लोगों को मून के ऊपर कोई सी नई खोज करनी होती है, हम लोगों को कुछ चेक करना होता है कि यार ये मिशन मून के ऊपर काम करेगा कि नहीं, तो हमको बाकायदा मून तक जाना पड़ता है, इतनी दूर तक। इन्होंने क्या किया कि धरती के ऊपर अपना मून बना लिया, artificial moon बना लिया। अब क्या होगा, किसी भी चीज की जरूरत पड़ेगी तो कोई भी मिशन अगर ट्राई करना है तो पहले उसको यहां पे ट्राई कर लेंगे। जैसे कोई मैटर है, जैसे थ्री डी प्रिंटिंग, प्रिंटिंग वगैरह, वो बचपन में याद होगा आपने थ्री इडियट देखी होगी कि पेन नहीं चलता चंद्रमा पे, है ना। वैसे ही क्या पता थ्री डी प्रिंटिंग चलती है कि नहीं वहां पर, तो उस चीज को चेक करना है तो चांद तक जाने की क्या जरूरत है, पहले यहां चेक कर लो। अगर नहीं चलता तो नहीं चलता, चलता है तो चलता है। थोड़ी थोड़ी चीजें जो है वो यहां से ही पता की जा सकती है। इतना ही नहीं, चाइना जो भी फ्यूचर में मिशन चलाएगा उन मिशन को पहले वो प्रॉपर रूप से टेस्ट कर पाएगा धरती पे। धरती पे वो टेस्ट करने के बाद अगर वो सक्सेसफुल होता है तो फिर वो असली चंद्रमा पे उसको यूज करेगा, ताकि इससे क्या होगा, वो फेल मिशन जो है जिसके अंदर फोकट पैसे खर्च होंगे वो बचेंगे दूसरा, और मिशन के सक्सेसफुल होने के चांसेस जो है वो बढ़ेंगे। इतना ही नहीं, चाइना जो है वो अपने लूनर एक्सप्लोरेशन के फोर्थ स्टेज पे है, जहां पर वो एक रिसर्च स्टेशन चंद्रमा के ऊपर बनाना चाहता है।
उस रिसर्च स्टेशन को चंद्रमा के ऊपर बनाने के लिए पहले यहां पर चीजों को ट्राई किया जाएगा और उसके बाद वहां पर इंप्लीमेंट करने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि हाल ही में भविष्य के अंदर रिसर्च स्टेशन के लिए चेंज 6, चेंज 7, चेंज ई एट करके ये मिशन जो है वो आने वाले हैं चाइना के। तो इन सारे मिशन को इंप्लीमेंट करने के लिए और सही रूप से सक्सेसफुल कराने के लिए धरती पर रिसर्च करने के बाद वहां पर भेजा जाएगा। तो ये डिस्कवरी चाइना के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। इसके अलावा चाइना ने रिसेंटली आप सुनोगे ना तो एक ट्रिलियन डॉलर खर्च करके एक आर्टिफिशियल सन भी बनाया था। ये आर्टिफिशियल सन क्या था, चलो उसको भी समझ लेते हैं अब बात बात में। तो आर्टिफिशियल सन ये रहा आपकी नजरों के सामने। सर ये कहाँ सन जैसा दिख रहा है? ये सन नहीं है, पर ये इसकी हरकतें थोड़ी सन जैसी है। क्यों? क्योंकि ये एक न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर है जो सन के कोर में जितनी एनर्जी क्रिएट होती है ना उसका 5 गुना एनर्जी ये क्रिएट कर सकता है, तापमान ये बढ़ा सकता है। इसका नाम है EAST, experimental advance super conducting tokamak. ये जो आर्टिफिशियल सन है इसके अंदर, या कहूं ये जो ईस्ट है, या कहूं ये जो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर है, इस रिएक्टर के अंदर टेस्ट जब किया गया तो इसने लगभग 158 मिलियन डिग्री फ़ारेनहाइट तक का तापमान जो है वो मेंटेन किया। अगर डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करूं तो 70 मिलियन डिग्री सेल्सियस के आसपास तापमान जो है वो इसने क्रिएट किया था इस दौरान में, और ये तापमान लगभग 1056 सेकंड तक क्रिएटेड रहा। सूरज के तापमान की बात करूं, उसके कोर के तापमान की, तो वो 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस है, लगभग 70 मिलियन जो है वो 5 गुना है। मतलब सूरज के कोर का 5 गुना तापमान जो है वो इस रिएक्टर ने क्रिएट किया गया था, किसने क्रिएट किया था। इस कारण से हम लोग कहते हैं कि ये एक आर्टिफिशियल सन है। चाइना ने इसको आर्टिफिशियल सन के रूप में क्लेम किया था। तो ये चीज जो है ये दोनों अपने आप में बहुत यूनिक है, नई है, जो कि चाइना ने हाल ही में की है, जिसकी वजह से science and technology के अंदर नए डेवलपमेंट जो है वो इन फ्यूचर देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, अगर इसी ईस्ट की बात करूं तो ये ईस्ट इतनी एनर्जी क्रिएट कर पा रहा है, अगर ये थोड़ा लॉन्ग टर्म चलेगा तो उसकी वजह से क्या होगा कि हम लोग एक इतनी अमाउंट में न्यूक्लियर एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी अपने आप में ग्रीन एनर्जी होती है, इतनी ग्रीन एनर्जी क्रिएट कर सकते हैं जो कि दुनिया की एनर्जी की डिमांड को फुलफिल कर सकता है। तो उसके अंदर ये ईस्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है इन फ्यूचर। तो ये सारी चीजें आप लोगों को अभी हाल ही में देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, अगर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट के अंदर एस आर सी टेन कमेंट करो। दोस्तों मैं आप लोगों के एक एक कमेंट पढ़ता हूं और आपके कमेंट मेरे को मोटिवेट करते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप कोड यूज कर सकते हो S R C ten. S R C ten code का यूज करने के बाद में आपको फायदे क्या होंगे? इससे आपको फायदा ये होगा कि आपको personally one on one mentorship मेरे द्वारा दी जाएगी। अगर आप इस कोड का यूज करने के बाद में मेरे को स्क्रीनशॉट भेजते हो, चाहे टेलीग्राम ग्रुप पे भेजो चाहे व्हाट्सएप के ऊपर भेजो, आपको मैं personally one on one guidance दूंगा, जहां पर आपको वीकली टारगेट जो है वो मेरे द्वारा दिए जाएंगे ताकि आप अपनी पढ़ाई से भटको ना। आपके रेगुलर टेस्ट क्विजेज जो है वो मेरे द्वारा कराए जाएंगे, आपकी तैयारी को एक स्पेशल एज मेरे द्वारा दी जाएगी। तो दोस्तों इसके अंदर आप लोगों को काफी ज्यादा हेल्प होने वाली है। अभी Unacademy के सब्सक्रिप्शन के डेढ़ महीने वाले, डेढ़ साल वाले सब्सक्रिप्शन के ऊपर डिस्काउंट चल रहा है। कल तक का ये डिस्काउंट है जिसके अंदर आप लगभग पंद्रह हजार रुपए तक बचा सकते हो और तीन महीने का एक्स्ट्रा एक्सटेंशन मिल रहा है। ये सब क्यों किया गया है? Unacademy is very strategic. अगर आप आज से समझो तो लगभग डेढ़ साल यानी कि 18 महीने, जून आ जाएगा 2023, जून 2023, जून महीना वो होता है जब आपकी प्रीलिम्स होती है, मतलब ये सब्सक्रिप्शन आपकी प्रीलिम्स तक तो जा रहा है, साथ में तीन महीने का एक्सटेंशन दिया है। ये क्यों दिया है? क्योंकि प्रीलिम्स के ठीक तीन महीने के अंदर अंदर मेंस हो जाती है, तो आपका ये सब्सक्रिप्शन अपने आप मेंस तक चल जाएगा। अभी तक क्या होता था, बच्चे दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते थे मेंस तक पढ़ने के लिए, पर अब वो काम आपके डेढ़ साल में हो रहा है, प्राइस जो है वो एक साल का ही है। तो जल्दी से जाओ क्योंकि 20% का आपको डिस्काउंट मिल रहा है विद द कोड SRC10। तो जाओ सब्सक्राइब करो, कोड क्या यूज करना है SRC10। इसके अलावा प्लस के सब्सक्रिप्शन के प्राइस कुछ इस तरीके से हैं, आइकनिक के सब्सक्रिप्शन के प्राइस कुछ इस तरीके से हैं, तो आप ये भी सब्सक्रिप्शन अपने लिए चूज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।